मध्य प्रदेश के सागर जिले में 48 घंटे के अंदर दूसरा बड़ा हादसा हो गया। इस हादसे में हर कोई स्तब्ध है, क्योंकि 50 साल पुरानी दीवार गिरने की वजह से इसमें आठ मासूम बच्चे दफन हो गए हैं। मिली जानकारी के अनुसार सानौधा थाना क्षेत्र के शाहपुर नगर में पार्थिव शिवलिंग निर्माण का आयोजन किया जा रहा था। रविवार की छुट्टी होने की वजह से सुबह सुबह ही यहाँ पर बड़ी संख्या में छोटे छोटे बच्चे पहुँच गए थे। इन बच्चों की उम्र 8 से 14 साल बताई जा रही है। वहीं सुबह अचानक भरभराहट के साथ आवाज़ आई और वहीं पर 50 साल पुरानी दीवार गिर गई। इस दीवार के मलबे में दबने की वजह से इन बच्चों की जान गई है। वहीं घटना के बाद चीख पुकार मच गई। सूचना मिलते ही पुलिस और प्रशासन मौके पर पहुंचा। जेसीबी से मलबे को हटाने का कार्य शुरू किया गया, लेकिन इन बच्चों को बचाया नहीं जा सका। वहीं इस हादसे की सूचना मिलने के बाद जहां प्रशासनिक अधिकारी पहुंचे तो क्षेत्रीय विधायक गोपाल भार्गव भी पहुंचे।